प्रधानमंत्री ने शनिवार को राष्ट्र को संबोधित किया। उन्होंने कहा कि 15 साल से 18 साल की आयु के बीच के जो बच्चे हैं, अब उनके लिए देश में वैक्सीनेशन प्रारंभ होगा। पीएम ने कहा, 15 साल से 18 साल की आयु के बीच जो बच्चे हैं, अब उनके लिए देश में वैक्सीनेशन प्रारंभ होगा। 3 जनवरी 2022 को सोमवार के दिन से इसकी शुरुआत की जाएगी। यह फैसला कोरोना के खिलाफ देश की लड़ाई को तो मजबूत करेगा ही, स्कूल कॉलेजों में जा रहे हमारे बच्चों की और उनके माता-पिता की चिंता भी कम करेगा। प्रिकॉशन की दृष्टि से सरकार ने निर्णय लिया है कि हेल्थ केयर और फ्रंटलाइन वर्कर्स को वैक्सीन की Precaution Dose भी प्रारंभ की जाएगी। इसकी शुरुआत 10 जनवरी 2022 सोमवार के दिन से की जाएगी। 60 वर्ष से ऊपर की आयु के कोमॉर्बिडिटी वाले नागरिकों को उनके डॉक्टर की सलाह पर वैक्सीन की Precaution Dose का विकल्प उनके लिए उपलब्ध होगा। यह भी 10 जनवरी 2022 से प्रारंभ होगा। उन्होंने कहा, मेरा एक आग्रह है कि अफवाह, भ्रम और डर पैदा करने के जो प्रयास चल रहे हैं उनसे बचना चाहिए। साथ ही उन्होंने कहा कि ओमिक्रॉन को लेकर आप सभी से आग्रह करूंगा कि पैनिक नहीं करें, हां सावधान रहें, सतर्क रहें, मास्क का भरपूर उपयोग करें और हाथों को थोड़ी-थोड़ी देर बाद धुलना, इन बातों को हमें भूलना नहीं है। केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्री डॉक्टर मनसुख मांडविया ने कहा कि कोविड 19 के नए वेरिएंट ओमिक्रॉन को लेकर प्रधानमंत्री जी द्वारा लिए गए महत्वपूर्ण निर्णयों से देश सबका प्रयास के मंत्र के साथ कोरोना से लड़ाई में और अधिक मजबूत होगा। उन्होंने एक के बाद एक चार ट्वीट किए। उन्होंने उम्मीद जताई कि प्रधानमंत्री के आग्रह के अनुसार देशवासी कोरोना से जुड़े नियमों का पालन करेंगे। केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्री मनसुख मांडविया ने अपने ट्वीट में लिखा, पीएम नरेंद्र मोदी जी ने राष्ट्र से अपने संबोधन में देशवासियों से कोरोना के नए वेरिएंट ओमिक्रॉन के विषय में पैनिक ना होकर सावधान और सतर्क रहने का आग्रह किया। साथ ही कोरोना से जुड़े नियमों का पालन करने को कहा। प्रधानमंत्री जी ने 15 साल से 18 साल की आयु के बीच के बच्चों के लिए 3 जनवरी 2022 से वैक्सीनेशन प्रारंभ करने का अहम निर्णय लिया है। हेल्थ केयर और फ्रंटलाइन वर्कर्स के लिए प्रिकॉशन की दृष्टि से 10 जनवरी 2022 से वैक्सीन की Precaution Dose भी प्रारंभ की जाएगी।
10 जनवरी 2022 से ही 60 वर्ष से ऊपर की आयु के कोमॉर्बिडिटी वाले नागरिकों को उनके डॉक्टर की सलाह पर वैक्सीन की Precaution Dose का विकल्प उनके लिए भी उपलब्ध करवाने का अहम निर्णय उन्होंने लिया। प्रधानमंत्री जी द्वारा लिए गए इन अहम निर्णयों से देश सबका प्रयास के मंत्र के साथ कोरोना से लड़ाई में और अधिक मजबूत होगा। इन निर्णयों के लिए मैं उनका हृदय से धन्यवाद करता हूं। उन्होंने कहा कि मुझे विश्वास है कि उनके आग्रह के अनुसार देशवासी कोरोना से जुड़े नियमों का पालन करेंगे। Drug controller general of India ने शनिवार को भारत बायोटेक को 12 से 18 साल के बच्चों के लिए कोवैक्सीन टीके के आपातकालीन उपयोग को मंजूरी दे दी है। सब्जेक्ट एक्सपर्ट कमेटी ने अक्टूबर में डीजीसीआई को बच्चों के लिए कोवैक्सीन के आपातकालीन उपयोग की अनुमति देने की सिफारिश की थी। कोवैक्सीन भारत में बच्चों के लिए स्वीकृत दूसरा कोविड वैक्सीन बन गया है। अगस्त में जायडस कैडिला की तीन डोज वाली डीएनए वैक्सीन को 12 वर्ष से अधिक उम्र के वयस्कों और बच्चों पर इस्तेमाल करने की अनुमति दी गई थी। गोवा के विधानसभा चुनाव में उतरी तृणमूल कांग्रेस को बड़ा झटका लगा है। टीएमसी के पाँच नेताओं ने इस्तीफा दे दिया है। इस बार गोवा चुनाव में बड़े दमखम से उतरी टीएमसी को चुनाव से पहले ही बड़ा झटका लग गया है। गोवा में तृणमूल कांग्रेस के पाँच सदस्यों ने एक साथ इस्तीफा दिया है। इन सदस्यों ने हाल ही में टीएमसी में प्रवेश कर पार्टी की प्राथमिक सदस्यता स्वीकारी थी। इन नेताओं ने टीएमसी पर सांप्रदायिक होने और वोटों के लिए हिंदुओं और ईसाइयों के बीच विभाजन पैदा करने की कोशिश करने का आरोप लगाते हुए इस्तीफा दिया है। इन सदस्यों में गोवा के एक पूर्व विधायक लवू मामलेदार भी शामिल हैं। लवू मामलेदार सितंबर के अंतिम सप्ताह में ममता बनर्जी की टीएमसी में शामिल हुए थे। वे तृणमूल कांग्रेस में शामिल होने वाले राज्य के पहले कुछ स्थानीय नेताओं में से एक थे। अपने पत्र में इन नेताओं ने लिखा है कि टीएमसी ने पश्चिम बंगाल की महिलाओं को पांच सौ रुपए प्रति माह का वादा करते हुए लक्ष्मी भंडार योजना शुरू की और गोवा में उन्होंने पांच हजार रुपए प्रति माह का वादा किया, जो असंभव है। दक्षिण कश्मीर के अनंतनाग जिले में सुरक्षा बलों को बड़ी कामयाबी मिली है। आतंकवादियों और सुरक्षा बलों के बीच जारी मुठभेड़ में एक आतंकी मारा गया है। आतंकी आतंकी बिजहेहारा पुलिस स्टेशन में तैनात एएसआई मोहम्मद अशरफ की हत्या में शामिल था। सुरक्षा बलों ने जम्मू कश्मीर में तीन अलग अलग मुठभेड़ में 48 घंटे के भीतर पाँच आतंकियों को ढेर कर दिया है, जिसमें सुरक्षा कर्मियों ने लश्कर ए तैयबा के दो आतंकियों को शोपियां में मार गिराया है। वहीं दक्षिण कश्मीर के पुलवामा जिले में अंसार गजवत अल हिंद के दो आतंकवादी मारे गए हैं।
पुलिस ने बताया कि आतंकवादियों के पास से दो ए के सैंतालीस राइफल, चार ए के मैगजीन और बत्तीस गोलियाँ समेत हथियार और गोला बारूद सहित अन्य सामग्री भी बरामद हुई है। खगोल विज्ञान में उस समय एक ऐतिहासिक उपलब्धि हासिल हुई जब अब तक के सबसे बड़े टेलीस्कोप को सफलतापूर्वक अंतरिक्ष में भेज दिया गया। इसे फ्रेंच गुआना के कौरू से लॉन्च किया गया। 10 अरब डॉलर की लागत से बने इस विशाल टेलीस्कोप को यूरोपीय स्पेस एजेंसी के एरियन रॉकेट से अंतरिक्ष में भेजा गया। इस परियोजना को 21वीं सदी के सबसे अहम वैज्ञानिक प्रयासों में से एक बताया जा रहा है। नासा, यूरोपीय स्पेस एजेंसी और कनाडा के सहयोग से बने इस टेलीस्कोप को तैयार करने में करीब 30 साल लगे। इस टेलीस्कोप के लक्ष्यों में से एक ब्रह्मांड में सबसे पहले चमकने वाले तारों और आकाश गंगाओं की तस्वीरें हासिल करना है। सुदूर ग्रहों के वातावरण की तस्वीरें भी इसके ज़रिए हासिल हो सकेंगी, जिससे पता लगाया जा सकेगा कि कहाँ जीवन होने की संभावना है। नासा के अनुसार इस टेलीस्कोप का काम करने का समय वैसे तो 10 साल तय किया गया है, पर हो सकता है कि ये इससे कहीं ज़्यादा वक्त तक काम कर पाए।